तो स्वागत है आप सभी का एपिसोड नमबर टू में हमारे इस प्रोग्रामिंग या फिर क्पिटर साइंस की जर्णी में तो एक बर कुएक रिकाप कर लेते हैं हमने लास्ट है क्या पड़ा हमने तोड़ा था देखा कि क्या होता है कंपिटर साइंस किस तरीके से चीज़े से काउम करती हैं और क्या उसमें प्रोग्रामिंग और फिर उसमें लैंग्विजिस का क्या रोल होता है तो आपको बहुत अच्छा लगा होगा जैसा कि हमने पिछले बार देखा था कि हमारे पास C++ पाइथन जावा स्क्रेप्ट गो और रूबी होती है लग जितनी यह ज इसके बारे में ज़्यादा जो कुछ होगा वह आगे पढ़ते रहेंगे दीरे दीरे और उसको जानते रहेंगे तो अगर मैं नेक्स्ट की बात करो हमारे पास जैसे कंप्यूटर होता है जैसे हमने पिछली बार भी देखा था कि हम कुछ जैसे सब्सक्रों दिस इस अ कंप प्रियूटर और आपके पास आप इसमें कुछ इंपुट देते हो इंपुट मतलब कि हम जो चीजें कंप्यूटर को प्रोवाइट करते हैं हम क्या प्रोवाइट करते हैं जैसे कि हमें अगर लैप्टॉप में कुछ लिखना हुआ यह तो हमने कीबूर से प्रेस किया और वह आटोमेटिकली जाके स्क्रीन पर दिख जाता है अगर हम एंटर करते हैं तो एंटर दिख जाता है अगर हम अपने फोन पे वाटसेप के आइकन पर क्लिक करते हैं तो वह आटोमेटिकली वाटसेप खुल जाता है मतलब हम कुछ जो काम कर रहे हैं हम अगर कुछ उसको क वह चोटा सा बच्चा है और अर यसा मेरे घर में है तो अगर अगर में आप उसको सिखाना चाहते है Hyp Fred है शर्ब« अब ध्याओ है क्थwe इसी तरीके से हम computer में कुछ input देते हम जो काम करना होगा वो हम उसको बताएंगे कि आप यह करो इस बीच में जैसे suppose करो यह computer है इसके अंदर कुछ चीज काम करती है और उसके return में हमें क्या मिल जाता है output but the fact is कि इसके अंदर कौन सी चीज काम करती है लब ऐसा अंदर क्या होने लगता है कि input दीने पर यानि आप जब यह पर प्रिंट को जब आप कमांड देते हो like जब यह मंं प्रिंठ का कंद देंगे प्रिंट के कमांड के बाद हमें यहां पर एक printer से यहां पे कुछ एगा paper देख जाएगा तो ऐसा हमें यहां पर क्या होने लगता है अंदर कुछ की गरबर हो जाते हैं विकॉस हम यह जानते हैं कि computer हमारी Hindi English की भाषा को नहीं समझता अगर हम उसमें English में अगर हमने print लिखा है अगर हमने English में अगर हम उसमें print लिख रहे हैं तो उसको नहीं समझा रहा means यहां पर कुछ ऐसी एक language है जो की computer समझ रहा है और वो क्या समझ रहा है उसके बारे में थोड़ा सा डीटेल में गुछते हैं ठीक है तो जो computer जो चीज समझता है या फिर computer में जो चीजें लिखी होती है आपके phone में जो चीजें लिखी होती है सिर्फ 2 numbers में लिखी होती है जिसको zero आ या one बोलते हैं zero या फिर one इन दो में ही आपका सारा का सारा data फसा हुआ अंदर चाहें आपकी photos हों चाहें आपकी images हों चाहें आपके video's हों चाहें आपके Games हो चाहें आपकी कोई file हो, आपने कुछ अगर लिखा भी है, तो computer के अंदर, computer की memory के अंदर, क्या होती है memory, वो भी हम आगे बात करेंगे, उसके अंदर ये 0 या 1 की form में ये अंदर सारी चीज़ है, कोई hello, if, what, answer, a, b, c, d अगरा कुछ नहीं, सब कुछ 0 या फिर 1 के अंदर लि than convert किसमे हो जाएगा, 0 और 1 की form में, अब 0 और 1, खाली 0 या 1, मतलब, इस एक नंबर से, जैसे सिर्फ हम दो value डिफाइन कर सकते है, either 0 और 1, अब 0 को कभी-कभी बोल दिया जाता है true, और 1 को बोल दिया जाता है false, ठीक है, computer की भाशा में, 0 का मतलब, sorry, 0 का मतलब होता है हमार ठीक, तो यह computer की भाशा में होता है, तो अब इन दो नंबरों के pattern को मिला के, आपकी बहुत सारी चीजे बनने लग जाते हैं, अब आपकी images, इतनी बड़ी-बड़ी images देखते हो, अब आपकी photo होगी, उसमें आपकी photo यहाँ पे होगी, वो सब भी क्या होती है, image भी आपकी zero या one की form में बनती है, उसका होगा सा अलग concept होता है, वो भी आगे देखेंगे, बट अभी तक जितनी भी files आपकी हैं, या फिर जो भी कुछ आप करते हो, print वगएरा, जो भी command जो आप देते हो, command देना से जो भी आप computer को instruction देते हो, दिशा निरदेश देते हो, वो सारे zero या one की form में होते हैं, अब इस zero और one को आप true और false हो सकते हैं, या फिर हम इसको basically एक light bulb की तरीके से, इसको हम consider कर सकते हैं, मतलब एक पूरा समझने के तौर पे, just like आपके room में एक bulb है, जैसे मेरे पीछे एक bulb है, आप suppose करो यह bulb है, तो zero का मतलब है कि वो bulb क्या है, off है, ठीक और one का मतलब क्या है कि उसको on कर रखा है, तो या तो bulb off होगा, या तो bulb on होगा, अगर हम इस एक bulb की बात करें, बट अगर हम यही multiple bulbs यहाँ पर रखते हैं, तो हम उनके साथ में हम एक pattern बनाते रह सकते हैं, कि हम एक bulb को off कर दें, सारे को on कर दें, दो को off कर दें, एक को on कर और तीन को off कर दें लब इस हिसाब से आप कुछ ऐसे pattern में सकते हो ताकि आप इसनी चीज़े कर सको तो अगर एक मैं question सीधा सा पूछ हूँ आप लोग थोड़ा सा पॉस करके बताना कि zero और one को represent करते हो जिरो और one की form देते हो आप क्या क्या चीज़े लिख सकते हो अभी हम example लेते है numbers का तो हमारे पास किसी भी number को जानने के लिए वार पास सिर्फ इतने number होते हैं सारे numbers इसी में पूरे हैं जुद्ने भी दुनिया भर के जितने करोणों लाग हो सब इनी जीरो से नाओ के pattern के भी से define करते हैं चाहें आप two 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 ले लो two two four ले लो two four four ले लो वो सारे इसी numbers की form में define होते हैं तो क्या हम zero और one को represent करते हुए क्या हम कोई ऐसी ये zero one two three four numbers हमें define कर सकते हैं अब अगर मैं zero लिखूंगा तो वो तो it is directly defining के zero है ठेक है जीरो का मतलब क्या है कि हो तो सीधे 00 बता रहा है अगर मैं या पर one लिख देता हूं तो भाई वो one दिखा रहा है मुझे बट अगर मुझे two को represent करना what about अगर मुझे three को represent करना what about अगर मुझे four को represent करना तो इस तो नहीं हो सकती ना तो इसके लिए हम क्या करते हैं इन दोनों मतलब हम नहीं computer क्या करता है इन दोनों को combine करता है वालब zero और one को combine करने कोईश करता है let us suppose कि जो bulb है यह zero है और यह one है या फिर अभी के तौर पे हम इसको zero one नहीं मानते हैं मैं एक bulb मानते हैं अब इन दो बल्बू के मदद से आप कितने तरीके के pattern या कितने तरीके कि आप नए नए features add कर सकते हो suppose करो दो बल्ब रूम में तो या तो आप दोनों को off mode पे रखोगे ठीक है अगर आप दोनों को off mode पे रख रहे हो तो कुछ इस तरीके का scene बनेगा या तो आप एक bulb को on करोगे मैंने अगर यह वाला bulb मैंने माल लिया one यह वाला bulb मैंने माल लिय तो first bulb को आपने on कर दिया first bulb को off किया second को on किया दूसरे case में आपने क्या किया first को on कर दिया दूसरे को off कर दिया ठीक है, first को on कर दिया, दूसरे को off कर दिया, इसके अलावा अभी तक हमने देखो क्या क्या किया, एक तो पहले आपके और दोनों off थे, ठीक है, फिर हमने क्या क्या किया, पहले को off रखा है, दूसरे को on कर दिया, पहले को on कर दिया, दूसरे को off कर दिया, और एक हम और pattern मना स तो यह कुछ चार तरीके के हम इसमें पैटर्न बना सकते हैं अब इसी तरीके के ज़वान के चल रहो मैंने क्या बोला था कि जो 0 वाला है वो OFF है और जो 1 वाला है वो यानि ON है तो या तो हम दोनों को 0-0 रख ले हैं या पहले को 0 दूसरे को 1 कर दें फिर हम one और zero कर दें और फिर हम दोनों को do 1-1 डाल दें तो इसका मतलब हम अगर 01 और ました अगर आपर ले रहे हैं तो इस से हमें क्याά पता चल रहे हैं हम इससे 4 तरीके के कुछ pattern बना पा रहे हैं ठीक है हम इससे को चार तरीके के पैटन मना पारे हैं अब इस चार तरीके के पैटन का मनलब है कि we can handle four different numbers ठीक है आप इसमें चार डिफरेंट तरीके के numbers आप इसमें handle कर सकते हो अब देखो वो कैसे है अगर 00 दोनों है तो इसका मतलिब क्या है वो number क्या है जीरो है दूसरा केस क्या होगा यह 01 है तीसरा 10 और चौथा 11 अब हम इन दो numbers के pattern से हम इतने तरीके के number हम बना पारा है बट अगर मैं यही combination को थोड़ा सा बढ़ा कर दूँ अभी तक मैं दो numbers दो different use कर रहा हो 0 और 1 अब मैं चाहता हूँ मैं तीन तरीके के यहाँ पे spaces यूज़ कर लूँ अनलब आपने कमरे में तीन बल्ब लगा दी अब उन तीन बल्ब से क्या क्या pattern मना सकते हो तो यह तो पहले दो तीनों को off कर देंगे या दो को off करने के बाद तीसरे को on कर देंगे या फिर दूसरे को off कर देंगे या फिर दोनों को on कर देंगे तो इस तरीके से हम बहुत यतने terms हैं वो हम देखेंगे बाद में, यह 1 bit, यह 2 bit, यह 3 bit, जैसे हम 11, 10, 100th place हम जानते हैं, किसी भी number में, like अगर 2, 2, 4 लिखाओ, तो this is 1, 10 and 100, यानि 11, 10 and 100, यानि 11, 10 and 100, इस तरीके से हम इसको देखते हैं, तो इसी तरीके से हम इन तीनो numbers की position पर हमें 0 रखना है या फिर 1 रखना है, तो हम इस तरीके को जितने patterns बना सकते हैं, अब इनको represent करके हम कुछ 7 प्रकार के अलग अलग तरीके के numbers हम इससे define कर सकते हैं, तो coders, programmers ने क्या किया, पुराने जमाने जो भी जिनोंने बनाया इस च अभी आ कैसे रहे, इसका भी एक अलग logic है, मतलब अगर 111 लिखा है, तो how is it possible कि आप यहां से 7 बना सकते हो, या फिर, तो देखो इसको, हम सब को एक आई धाई सेकड़ा अजार पता है, कि वन स्टेंस हंडिर्थ प्लेस पता है, और हम यह पता है कि this is what written as 234, 200 प्लस 30 प्ल 200 प्लस 30 प्लस 4, तो हमें यह पता है, गर हम इसको number को split कर लें, तो यह हमारी जो position होती है, इसको हम बोलते है, once place, इस position को 10th place बोलते हैं, और इस position को 100th place बोलते हैं, वनना भी काई, दाई, सेकड़ा, I guess, इतनी basic तो आपको सब को पता होगा, but is 100 से मैं 2 बनाना चाता हूँ, मैं यहाँ पर 3 लाना चाता हूँ, मैं यहाँ पर 4 लाना चाता हूँ, हम क्या करेंगे, इस से हम इसको 2 से multiply कर देंगे, इसको 3 से 10 को multiply कर देंगे, और इसको 4 को 1 से multiply कर देंगे, तो मेरे पास क्या बन जाएगा, मेरे पास यहाँ पर 200 बन जाएगा, प्लस मेरे पास यहाँ पर थर्टी बन जाएगा और प्लस यहां पर क्या बन जाएगा इसके बेस पर हम यह आपक्या बना सकते हैं that is तू हुंडेड़ एंड थर्टी फोर जब इनको तीनों को एड़ कर दोगे अगर इसको तो मैं 10 की पावर के बेस पे गरवाद करूँ तो ये बन जाएगा हमारा 10 की पावर 0, this is 10 की पावर 1, this is 10 की पावर 2, अतलब 10 के आगी कितने 0 है, 2 0 है, अब इनके साथ में आप एक के करके सबको multiply कर दो और आप सभी बना सकते, तो अब इन numbers में जो भी आप multiply करते रहोगे, उतने number अगर मुझे 533 बनाना है, तो क्या करो, पहले वाले से 5 multiply कर दो, इस से 3 multiply कर दो, इस से 3 multiply कर दो, तो 10 की power 0 हमेशा 1 होता है, तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, यह कुछ आपका बन जाएगा 500, यह कुछ बन जाएगा यहाँ पर 30, और यह कुछ बन जाएगा 3, और जब इन 3 को add करेंगे, तो यह मेरे पास जो value आएगी, वो आजाएगी 533, ठीक है, इसी तरीके से similarly, यानि कितने numbers सिर्फ 2 numbers, कितने numbers हो चाता है, सिर्फ 2 number, तो यहाँ पर, इस जगे पर यहाँ पर क्या कर रहाओ, जितने numbers हैं उसकी power को लाल रहो, तो similarly अगर हमारे पास 2 numbers हैं, तो हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे, नीचे पर 2 डाल देंगे, फिर हम 0, 1, 2, 3 कर सकते हो, मतलब अगर आपको अब अगर ऐसा 0 0 0 लिखा है. तो आप इस 0 को एसे defским करो. इस 0 को एसे ход करो. इस 0 को एसे Concept2 करो तो आप value लिखे हो. तो अगर one zero zero हमने यह बिख दिया. यह प्लेट कौन से हुई? this is one because यह क्या होती हमारी two की power zero यह क्या होती हमारी 2 की पावर 1 यह क्या होती हमारी ऑकी की पावर 2 similarly इसी तरीके से 2 की पावर 3 यानि इस पोजिशन को क्या बोलेंगे 8th पुजिशन तो जैसे हमांरे पास normal numbers में हमारे पास 1- am cover सब्सक्राइब इसी तरह कंप्यूटर सिस्टम में हमारे पास जो नंबर्स होते हैं उनको हम फस्ट इनी वन इसको टू और इसको फॉर सिमिलरली दो की पावर मलब आप दो दो मल्टिप्लाई गुड़ा करते रहो तो यहां पर आठ आ जाएगा फिर यहां पर सोल आ जाएग 101 का मतलब क्या है यह वाली चार प्लस इसकी एक यानि यह किसको रिपरेजों कर रहा है यह 5 को रिपरेजेंट कर रहा हैおお 111 यानि यह सबसे एक्ष्ट्रीम पैटर्न है तो इसको भी अढ़कर होगे इसको भी अधकर पर होगे तो आप यहां पर सैवन मैं अ कि चार दुछे और एक साथ तो यानि कि तीन नंबर्स के पैटर्न से हम मिलके हम जीरो से लगा के साथ तक कितने भी नंबर्स लिख सकते हैं पर हमारे पास आठ भी है हमारे पास नौ भी है हमारे पास दस भी है हमारे पास ग्यारा भी है हमारे पास बारा भी है तो इतने प्रका और इस एक बल्ब के एड़ करते ही आप देखना कि कितने सारे पैटर्न यहां पर बन सकते हैं इस और नमबर ऑफ पैटर्स और इनके बेस पे हम कुछ जीरो से लगा के पंदरा डिजिट्स हम यहां पर लिख सकते हैं अब अगर इसके एक और एक और बिट करते रहो तो यही वैल्यू और ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगी आपके लिए समझने बात तो इसी तरीके से कंप्यूटर में जीरो और वन के पैटर्न के बेस पे आप एबी सीडी भी आप यहां पर इसी इसी पैटर्न से बनता है कि पहां है जीरो वन कि फॉर्म में से राई है लेर वात तो इस तरीके से में इसको कर थैं पर यह जो नमबर्स होते हैं हम इनको क्या बोलते हैं these are known as binary binary क्योंकि आप इसमें सिर्फ zero या one number को यूज कर रहे हो अब कंप्यूटर system में सिर्फ binary term नहीं होता बाइनरी मतलब सिर्फ एक ही चरीके के पैट कंप्यूटर में हमारे पास और भी तरीके के चीजह होती यां तो इसको करने के लिए कुछ नहीं करना पड़ा वसकाली कुछ थोड़ा सा पैटरन चेंज करना ठिक है आप के आछ अपके प्रकार यह ऑपके पर यह अपके represent करने के लिए binary zero one का फंटा थोड़ा सा कमजोर पड़ गया क्योंकि बहुत सारे उसमें pattern चाहिए थे तो इन्होंने क्या लेकिया है decimal लेकिया है, hexadecimal लेकिया है ये octal number लेकिया है binary अगर zero one की form में ले रहा है तो decimal ने क्या किया, decimal ने बोला कि input और output में क्या चल रहा है तो यहां पे मतलब क्या है कि सारा data zero one zero one की form में store है फिर कुछ अंदर कुछ होता है और उस मतलब आप अगर यहां पे print देते हो, तो print यह क्या करता है कुछ इसमें convert कर देता है zero one क्योंकि print है, यह कुछ अंदर जा करके अंदर जा करके यह कुछ conversion करता है तभी हमारा p जो है, वो हम zero में लिख देते हैं, r को कुछ हम इसमें pattern मना देते हैं, computer understand करता है उस चीज को, और उस चीज को हमें output में फिर हमारे ही तरीके से, अगर आप लिख रहे हो hello तो यहां पे भी वो hello के ही तिव में हमें कुछ यहां पे देदेगा, means, यहां पे कुछ एक, यहां पे कोई चीज होगी, कुछ एक यहां पे चीज होगी, जो की हमारी हिंदी English भाशा को, computer की भाशा में convert करता है, computer यहां पे वो चीज समझता है, और आउटपुट के तौर में यहां पे हमें फिर से उस चीज को हमें वापस दे देता है उसी भाशा में तो कोई यहां पे ट्रांसलेटर, कोई बीच का बंदा यहां पे जरूर अंदर बैठा हुआ है जो कि हमारी भाशाओं को दूसरी भाशा में बदल रहा है अब वो कौन है वो इंसान, वो इंसान है या क्या है वो नहीं पता में उसको जानने के लिए आपको अगला वीडियो देखना पड़ेगा अगला वीडियो देखने के लिए आपको कल तक का इंदिजार करना पड़ेगा तो इसको यहीं तक रखते हैं, आपको थोड़ा सा बेसिक आइडिया हो गया कि कम्पेटर में इंफोर्मेशन किस तरीके से तो रहती है, वो किसी भी प्रकार की चीज हो, अगर मैं इसको समप करूँ पूरा का पूरा, तो आपका कोई भी डेटा सिर्फ जीरो या वन की फॉर्म में अंदर एगज़स्ट करता है, आप अगर कुछ भी लिखते हो, वो फिर जीरो या फिर वन की फॉर्म में है, इसके अलावा अंदर कुछ भी नहीं है, अंदर आपके हैश्टेक्स का कोई मतलब नहीं except 0 and 1 अलब 0 and 1 और कुछ special symbols क्योंकि हमने देखा कि हमारे पास octal है, hexadecimal, octal वगएरा सब कुछ हैं तो यह सब भी होते हैं यह तरीके से basically किसी भी चीज़ को define जैसे हमारे पार लिपियां होती है न कि देवनागरी वगएरा उसी तरीके से यह लिपियों की तरीके से काम करता है यह languages नहीं है यह हमारे पास languages नहीं है ठीक चालो तो इतना था अब इसके आगे का क्या है बीच में translator वो हम next video में बात करेंगे तब तक के लिए अपना ख्याल रखें bye bye take care happy learning